हेलो एब्रीवान कैसे हैं आप सब वेलकम टू दमांसीज किशन आज मैंने ट्राइ किया है ब्रेट कस्टर्ड तो चलिए से हम देख लेते हैं कैसे बनाते हैं सिंपल एंड डिलिशियस चलिए स्टाट करते हैं तो सबसे पहले एक कटोरी में हम तीन चम मर्शी वनिला फ्लेवर का मैंने कश्टर्ड पाड़र लिया है इसे डाल दें अब रूम टमप्रेचर पे रखा हुआ दूड डालके इसे अच्छे से मिक्स कर ले यह दिखिए यह मैंने लिए एक कड़ाई उसमें 500 ml दूद डाल दिया है आधा लीटर और इसे अच्छे से हम उवाल लेते हैं दूद गाड़ा होने तक इसको इसे ही चलाते रहे हैं दूद हमारा पकरा है तब तक आपने ब्रेड को काट लेता है यह मैंने फ्रूट ब्रेड लिया है यह द इसे में स्क्वाइर सेप में कट कर लेते हैं अगर आप चाहे तो यह किनारे के भाग निकाल दे जो ब्राउन पार्ट है वरना आप ऐसे ही डाल दें दूद हमारे एक साइड में इस डूम उबल रहा है और दूसरी साइड में पैन रख लेते हैं और उसमे अपना ब्रेड रंगे है इसमे डाल देते हैं दो चम Katy गी में फ्राई करें करेंगे अथ है विस्कों पालोटले दूद हमारा पक चुका है अब हम इसमें अपना कशर्ड पाउडर डाल देते हैं जो आपने गोल के रखाते है अब हम इसमें डाल देते हैं कुछ ड्राइफ्रोट यह आठ से दास इलाइची कूट के डाल दें यह हैं कुछ किस्मिस यह कटी हुई काजू यह बादाम अब इस दब को मिसमें मिक्स कर देते हैं कि इन सब को डाल के लागतार चलाते रहें देखिए दूद हमारे कितना अच्छा गाड़ा हो चुका है अब हम इसमें डाल देते हैं दो चम चीनी अगर पुचीनी नहीं डालना है तो आप ना डालें मीठा पसंद हो तो आप डाल सकते हैं मुझे तो मैं डाल रही हूँ आप स्किप करना चाहें तो इसकिप कर दें अब हम डाल देते हैं इसमें अपने ब्रेड के पीसे डाल के अच्छे से सबको मिक्स करके छोड़ दें अब गैस का फ्लेम बन करके अब इसे हम एक प्याले में निकाल लेते हैं हमारा ब्रेड कस्टर्ड रडी है अब इसे बिल्कुल रूम टंप्रेचर तक ठंडा होने दे और एक गंटे के बाद इसे फ्रिज में रख दे हमा कि यह देखिए कि कितना अच्छा है ना तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें मिलते हैं अपने नेक्ट वीडियो में तब तक लिए